हाँ जे लास्ट क्लास में हमने प्री कंस्ट्रक्शन पीरड से रिलेटिड कुश्चन और आज भी वही करेंगे हम एक 23 का एक सिचुएशन था मोर देन 2 हाउस वो पेंडिंग था हम उसको करने जा रहे हैं अब तो सर जब more than 2 हाउस होगा तो क्या लौ कहता है एक बार हम देख लेते हैं वो क्यूंकि normally हमें लौ के इसाप से चलना होता है हाँ जी बोड पे देख लेजिए सारी बाते बंदो गई होगा तो इसके अंदर क्या कहता है लौ आप ध्यान दीजिएगा law का कहना है sir आप अपने लिए एक से ज़्यादा घर नहीं रख सकते मतलब कि आपको घर किराये पे रखना है मेरे इस वाले example में न ये भी self occupied ये भी self occupied ये भी self occupied तीनों घर self occupied है इस वाले example अगर तीनों घर self occupied है तो normally हमें पता है self occupied में सीधा तीनों घर क्या आ जाता यानि in case हमारा घर self occupied हुआ तो एने भी zero ये पढ़ा है हमने लेकिन law का थोड़ा सा लग रूल है law का कहना है कि आप दो घर ही self occupied कर सकते हो अगर आपके पास मान लेते हैं 5 घर है तो दो घर कोई भी चुन लिजिए self occupied उसमें रह रहे हैं या नहीं रहे हैं matter नहीं करता बाकी हम तीन घर को let out मान के आपसे tax ले लेंगे यानि सर हमारे पास तीन घर है government के rule के हिसाब से government क्या कहती है सर आप कोई भी घर दो आपको जो लगता है दो घर को आप मान लिजिए self occupied और उसका NAV आप zero कर दीजिए और जो घर आपका self occupied नहीं है मतलब के H1, H2 और H3 H1, H2, H3 यानि कोई भी दो घर आपको self occupied मानना है तो एक subject होता है आपका personal tax planning अगर house property में question पूछा जाएगा न तो वो यहां से पूछा जाता है इसके अंदर examiner को बताना हमें यह है कि कौन से दो घर को self occupied मानना चाहिए तो tax planning के हिसाब से क्या कहता है कि आप जहां सबसे कम tax आएगा उसको हम क्या करेंगे वो combination मानेंगे यानि हमें यहां हर level पे check करना होगा सर पहले हम इस दो घर को self occupied इसको let out मान लेंगे यानि मैं अगर check करूँ तो एक situation number one बनेगा सर situation number one क्या बनेगा सर कि मैं h1 plus h2 दोनों को so मान लू और plus h3 को मैं मान लू let out situation number two क्या बनेगा h1 और h3 दोनों को so मान लू और plus h2 को क्या मान लू h1 को क्या मान लू मैं let out मान लू यानि एक तरीके से हमें trial error करके देखना होगा तीसरा situation क्या बनेगा सर h1 और h3 को self occupied मान लू और plus h2 को क्या मान लू जहां पे सबसे minimum income आ रहा होगा न जहां पे सबसे minimum income उसको बोलेंगे ये situation follow करेंगे उसके according रहेगा सारा अब हमें इस case के अंदर सर सब को करके देखना होगा इसी तरीके से h1 को h2 को self occupied यानि एने भी 00 और h3 को करेंगे तो इस हिसाब से सारे combination करके देखने होगे तो इसका करने का तरीका क्या है यानि सर यहां पे क्या कहता है जिबन more than two house होगा तो कोई भी two house any two house आप क्या कर सकते हो self occupied मान सकते हो self occupied आप मान सकते हो यानि बच्चे वे घर को आपको let out मानना होगा लेखिन मान लेते हैं तीन घर है मैं इसके अंदर रह रहा हूँ यहां नहीं रह रहा है यहां तो government बोलती है रहने वहने से हमें मतलब नहीं है आप अपने tax planning करवा लिज़े जैसे लगता है वैसे अगर आपको समझ में नहीं आ रहा तो हम अपने इस आप से calculate करके बता देगे तो ऐसे situation में हमें सबसे पहले क्या करना चाहिए सबसे पहले हमें एक बार तीनो घर को let out मान लेंगे फिर ये वाले rule को एक एक करके कर लेंगे हम तीनो घर को क्या मान ले हम let out ऐसे situation में तीनो घर को let out अगर मैं तीनों घर को लेट आउट मान लूगा तो self occupied में तो कोई जंजट नहीं है एक बार तीनों घर को let out मानो और एक बार तीनों घर को self occupied या तो फिर मैं केसी अलग-अलग कर देता हूँ कोई बात नहीं थोड़ा lengthy हो जाएगा लेकिन कोई बात नहीं मैंने situation बनाया सर H1, H2 और H3 इन दोनों को मैंने माना है self occupied इसको let out मान दिया ठीक है और ये है हमारा situation number one यानि case number one सर यहाँ पे क्या होने वाला है सबसे पहले अब तीनों घर इसमें से ये वाला MB सर MB एक लाख और दो लाख और तीन लाख FR सर दो लाख तीन लाख चार लाख SR सर यहाँ है ही नहीं यहाँ दो लाख और यहाँ 3.5 लाख मैं अपने आले example से लेके चल रहा हूँ अब यहाँ पे expected rent होगा सर expected H1 self occupied है तो 0 H2 भी self occupied है तो 0 यहाँ पे क्या होगा इन दोनों में से higher than lower तो क्या आजाएगा यानि आपका GAV जो है यह 0 यह 0 यह 3. इसमें से माइनस क्या करेंगे MT MT यहाँ पे क्या माइनस हो नहीं सकता 0 है यहाँ पे भी नहीं हो सकता दूसरे वाले में माइनस किया जा सकता है that is 35 नहीं पंद्रह हजार जो की है हमारा पंद्रह हजार रुपे यहाँ पंद्रह हजार चलिए सब अगर हम देखें तो NAV आ गया 00 315 माइनस करेंगे अच्छा 335 माइनस करेंगे हम 24A बताइए 24A किसका था याद है कुछ वो 30% standard तो यहाँ तो मिलेगा नहीं यहाँ मिलेगा नहीं यहाँ मिलेगा बताइए क्या रहा है 30% 1,00,00 सर मेरे पास बिल्कुल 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 जो बुक में लिखा है वही बुक में गलत बाते थोड़ी पढ़ाई जा रही है कितना आ रही है 1,00,00 5,000 1,00,00 500 अब माइनस कर देगे 24 पहले घर का कितना है अब देखो self-occupied में आपको पता है कि कितना maximum deduction है 2,00,00 पहले घर का कितना है सर दूसरे घर में maximum deduction कितना allowed है तो दूसरे घर में मिलेगा और तीसरे घर में कोई limit है क्या यानि सर इस question में मुझे यही समझाना है जो amendment है इसलिए इसको मैंने interest के बाद consider किया नि तो पहले समझी नहीं आता सर आपको यह यानि जो 2 lakh की limit है न वो total है एक घर का 2 lakh नहीं है जितने भी आपके मिला के self occupied होंगे सब का total तो यानि देखो एक 50 यहां ले लिया और मैंने 50 ऐसा भी मेरे को मैं कर सकता था यहां पर पूरे 2 lakh ले लू और यहां पर 0 लेके कर सकते थे ठीक है तो यहां पर income आगे माइनस का 1,5 lakh यहां income आगे माइनस का 50,000 और यहां बताईए क्या है 199,50,00 सर अब IHP निकालना हो नो IHP तो क्या निकालेंगे तीनों घर की income को जोड दिया जाएगा वही IHP होगा तीनों घर के income को अगर जोडेंगे तो 15,000 माइनस का प्लस माइनस का सरी 1,5 lakh माइनस का प्लस 50,000 माइनस का और प्लस 1,99,500 बताईए क्या आया इसका जवाब नेगेटिव 500 रुपे आया अब जिसका income कम आएगा जिस combination में total income कम आएगा वो best option है वो ही हमारा आंसर माना जाएगा अब situation 2 करके देखते है सर situation 2 करके देख लेते हैं थोड़ा सा situation 2 में जो कह रहा था फिर situation 3 देख लेंगे आपलू जो प्माइब देखते हैं जो शो आया जो कहा रहा हुआए लेता है झालू आपलूऌ आपलूजशनों देखिये सर H1 और मैंने कहा H2 और H3 को क्या मान लेंगे हम और H1 को मान लेंगे लेट आओ शॉटकट भी है कुछ बच्चे सोच रहेंगे सर इसका कोई शॉटकट नहीं है शॉटकट भी है बताएंगे अभी पहले long process से समझ लेते हैं एक लाख, दो लाख एक लाख, दो लाख अच्छा, मैंने change कर दिया न दो लाख तीन लाख और एफ आर सर एफ आर को अगर ले तो तीन लाख चार लाख और दो लाख SR, सर SR में क्या आएगा दो लाख 3.5 लाख और 0, expected rent आ गया सर सर expected rent क्या आया क्योंकि ये self occupied है तो ये 0, ये भी self occupied है 0, यहाँ पे आ गया हमारा तो यही GAV consider किया जाएगा और minus MT करें तो जिसको let out वहाँ तो allowed है सर तो MT में यहाँ पे 0 और यहाँ भी 0 और यहाँ पे पहले वाले घर का MT कितना था हमारा तो यहाँ 5000 रुपय allowed हो जाएगा सर ये निकल के आ गया NAV that is क्या है हमारा NAV यहाँ पे 0 यहाँ पे 0 और यहाँ पे 2 लाग में से 1 लाग 95,000 सर माइनस कर दो 24 A तो 24 A में हाउस नुमबर 2 पे इंटरस कितना है तो चलिए सर 2 लाग पूरा ही ले लेते हैं अब यहाँ मिलेगा क्या हाउस नुमबर 2 का 2 लाग कंसीडर कर लिया मुझे जवाब दीजे कमेंट में क्या तीसरे घर में जो हमने जो तीसरे घर के अंदर हमने 35,000 रुपे का इंटरस पेड कर रखा है उस इंटरस को क्या यहाँ लेंगे या नहीं लेंगे जवाब दीजे नहीं मिलेगा क्योंकि ओवर ओल आपका लिमिट है 2 लाग रुपे ओवर ओल लिमिट है आपकी 2 लाग रुपे इसके अंदर आ जाएगा सर इसमें कितना लिमिट मिलेगा लेट आउट में तो अनलिमिटेड तो पूरे डेड लाग अच्छा ए में लिख दिया कोई बात नहीं यहाँ 0 0 195 का निकाल लीजिए देखे जिसके डाउट है है हेंड रेस का सभी का डाउट लिया जाएगा लेकिन क्लास के हेंड बे क्योंकि अभी डाउट के लाग कुछ होई नहीं रहा इंटरस फिर से बता दो लास्ट क्लास देखनी होगी जो बच्चे लास्ट क्लास नहीं देख के आए उसे इंटरस का कुछ भी समझ में नहीं आएगा और 0 और यह क्या आगया और यहाँ पर आएगा सर हाउस नमबर वन का डेड़ला यह आगया आई एच पी पहले का आगया दो लाक नेगिटिव दूसरे का तो 0 रह गया सर तीसरे का नेगिटिव तिरह 500 यह लोग दोनों नेगिटिव आई एच पी अगर यहाँ पर निकाला जाए दो लाक नेगिटिव का प्लस तेरा पांसो भी नेगेटिव तो बताइए दो लाग तेरा हजार पांसो माइनस का कह रहे हैं के सर H1 में दो लाग तो आपको पहले इंटरस का पॉइंट ध्यान रखना है इंटरस में बार बार पिछली क्लास से भी इंटरस ही चल रहा है यानि आपको मैक्सिमम सेल्फ उक्यूपाइड में दो लाग के लिमिट और लेकिन इससे पुरानी जिसने पढ़ा हो वहाँ पे हर घर का दो लाग लिखा हुआ था हर घर का लेकिन 2019 में एमिंडमिंट आया कि भी आप हर घर का दो लाग नहीं देंगे अब हम सब मिला के घर का कितना देंगे दो लाग अगर सेल्फ उक्यूपाइड हुआ लेट आउट के लिए तो कोई चीज है नहीं लेट आउट में तो कोई रूल नहीं लगता भी आ लेट आउट में तो जितना इंटरस पे किया सबका डिड़क्शन ले लो चाहे 10 लाग हो चाहे 50 लाग हो किस में कोई निर्स के अभी बात ही नहीं कर रहे है सेक्शन 26 तो पढ़ी नहीं रहे है अभी हो जब पढ़ेंगे तब अभी सरिफ इसकी बात अभी जो चल रहा है सरिफ इसका ER कैसे आया ER expected rent वही higher lower करते करते self occupied में तो मैं directly बस यह मैं formality कर रहा था हाला कि मुझे क्या करना चाहिए था पता है self occupied में direct zero कर देना चाहिए था वो तो just formality है यह let out वाले का तो higher lower के हिसाब से होता है 8RR होगा नहीं क्यों नहीं होगा सर क्योंकि मकान किराय पे में कह दिया कि तीनों घर self occupied है Mr. X कह रहा है तीनों घर क्या है हमारा self occupied तो सर यहाँ पे income आई minus 500 यहाँ पे 2,13,500 तो अभी तक तो मुझे यह वाला situation ठीक लग रहा है लेकिन अभी तीसरा combination बागी है क्या पता तीसरे में इससे ज़्यादा minus में आ जाए तो हम बोलेंगे भाईया यह situation चूज करेंगे तो यह working note का part नहीं है यह fair work का part है तीनों situation करके conclusion डालना पड़ेगा कि यहाँ पे higher हमारा benefit है इसलिए हम यह वाला portion opt करेंगे तो चलिए सर इसके बाद हम ले लेते हैं दूसरे वाले का यानि h1 और h3 self occupied ले लेते हैं section 22 से 27 तक पढ़ना था जिसमें से 22, 23, 24, 27 हो चुका है 25 और 26 एक ही दिन में नहीं पढ़ जाएगा सर यह क्या combination है h number कौन सा है सर h1 और 3 h1 और h यह हमारा so और h number 2 lo let out सर mv h1 का एक लाग इसका इसका दो लाग f r क्या था याद है f r हमारा 3 नहीं f r 4 नहीं मैंने गलत ले लिए कि h1 h3 ठीक है f r आएगा हमारा 2 और 4 2 लाग 4 लाग और और s r question में given है यह सिर्फ मैंने example बना दिया आप लोग को समझाने के लिए बताइए क्या है था 1 में तो था ही नहीं 3 में क्या था सर 3 में था आपका 3.5 और 2 अब यहाँ e r आ जाएगा expected rent तो यह तो self occupied 0 होगा यह भी 0 होगा यहाँ से क्या होगा 2 लाग अब यहाँ पर इसी को g a b consider कर लिया जाएगा 0 0 और 2 लाग minus mt कर देंगे sir mt में यहाँ मिलेगा नी यहाँ मिल जाएगा h2 का देख लेते है mt क्या है sir h2 का 10 अजार है तो 10 अजार यहाँ से minus करने दे दिया जाएगा इसको minus करने के बाद आ जाएगा n a b 0 0 190 अब इसमें से minus करेंगे पहले 24 a फिर minus करेंगे 24 b sir b sum a पता ही क्या है 30% और b पता ही क्या है interest ठीक है न तो a में तो यहाँ पर कुछ है नहीं यहाँ पर आ जाएगा कितना आएगा 57 और b की बात कर लेते है sir b की h1 का sir h1 का 1.5 लाक ok minus h3 का h3 का 35 है तो क्या 35 पूरे ले ले yes पूरे 35 ले सकते है क्योंकि 1.5 लाक रुपे और 1.35, 1.85 होता है जबकि law 2.5 लाक परमी सेबल करता है हमें तो sir हमने इसको दोनों को ले लिया इसमें और लिया जा सकता था लेकिन है ही नहीं हमारे पास h2 का क्या था हमारा 2.5 लाक तो यहाँ पे तो sir कोई limit ही नहीं है चलिए sir अब देखते हैं तीनों में क्या बनता है इंकम फ्रॉम हाउस प्रॉपर्टी यह तो माइनस का डेड़ लाक यह माइनस का 35,000 और यह 67 माइनस का माइनस 67 सही से देख लिया ना ठीक है सब माइनस में यानि आई एच पी क्या बन गया आपका 2 लाक सबको जोडने 2 लाक 52,000 माइनस का तो sir जो सबसे कम इनकम है देखिए एक है यह माइनस का 2 बावन एक है माइनस का 2 तेरा और एक है माइनस का 500 सबसे कम इनकम कौन सी है यानि हमारा ये वाला सिच्वेशन क्या रहेगा नहीं कौन सा आला जो लास्ट वाला लिखा हमने तीसरे वाला अब सर तीसरे वाला जादा क्यूं आया इसको पता करने का देखो क्या तरीका होगा सबसे महंगे घर जो है वो सेल्फ उक्यूपाइड माल लो अब देखो इसमें से सबसे महंगा घर ये है एक इसके बाद कौन सा महंगा घर है है एच्टू है तो एच्टू और एच्ट्री लेखिन यहाँ पर इसे इंट्रस्ट का भी फेक्टर आ जाता है वैसे हला कि अगर इंट्रस्ट नहीं होता तो मैं एच्टू और एच्ट्री को एसो मानता और ये वाला कॉंबिनेशन बढ़िया बन जाता लेकिन क्योंकि इंट्रस्ट है तो इंट्रस्ट के केस में क्या होगे हमारा सेनेरियो चेंज होगे हमें तीनों करके देखना होगा मैं अगेन कह रहा हूँ हमारे सवाल 2021 में भी आया था 2020 में भी आया था सेम सवाल बस इसमें कुछ और पार्ट जोड दिये गए था इंट्रस्ट वगरा के कैलकुलेशन करके आंसर ऐसे ही देना था आप पेपर में देख सकते हो इसी तरीके से आया हुआ है प्रस्नल टेक्स प्लानिंग में भी अगर हाउस प्रपर्टी में से कुछ पूछा जाता है तो यही पूछा जाता है कॉम्बिनेशन बना के बताईए टेक्स प्लानिंग के परपस से क्या किया जाए तो सर टेक्स प्लानिंग के परपस से हमें H1 और H3 को self occupied मान लेना चाहिए और H2 को let out मान लेना चाहिए क्योंकि यहां हमारा income है वो सबसे lower है income क्या है इस situation में सबसे तो मुझे इसको समझाने का क्या purpose था आप भी समझोगे थोड़ा कि मैं पहले ये वाली बाते इंटरस्ट वाली बाते अगर मैं उस दिन करवाता ना जिस दिन मैं situation करा रहा था तो साइद समझाना मुस्किल था क्योंकि उस्टम आप बोलते सर ये इंटरस्ट है क्या 24B क्या है लेकिन आज आपको पता है कि इंटरस्ट का क्या meaning है प्री कंसेक्शन बहुत सारी चीज़े कर ली है लेकिन हाँ यही अगर new रिजिम से new रिजिम आप्ट करते अगर हम तो वहाँ 24B तो हमारा allowed तो वहाँ पे कुछ और scenario होता सवाल ऐसा आ सकता है new और old रिजिम में से बहतर कौन सा है ये बताए कहां पे तो सार अगर मैं अब new रिजिम आप्ट करता हूं इसके अंदर तो सारा 24B कैंसिल सारा 24B कैंसिल तो फिर देखेंगे सबसे कम इंकम कौन सा है वहाँ पे हम देखेंगे ये हमारे बेटर है और ये हमारे लिए बेकार है समझ मैं आई बात आपको तो ये सवाल आप new रिजिम से खुद करके दिखाएंगे ये homework माल लिजे आप new tax rate से खुद करेंगे अब बताए यहां तक कोई सवाल में doubt नहीं है तो हम कुछ exam के question उठा के करते हैं सुमित का कहना है 2,00,00 को कहां से minus करेंगे H1, H2 जिस घर से related है आप situation number बताना होगा कौन सा ये situation करना होगा बिल्कुल सारे situation एक्जाम में करके दिखाने है एक्जाम में को 15 नंबर का सवाल लेए 15 नंबर ऐसे नहीं मिलेंगे अगर interest नहीं होगा तो आप फिर से situation बनाएए आप interest वाला point minus नहीं करेंगे और सारे situation पर आप करके एक एक बार check करेंगे तो आपको पता चल जाएगा shortcut पूछ रहे है shortcut में क्या है एक बार मैं सब को मान लेता let out तो let out वाली tension खतम और self occupied में हमें कुछ करना ही नहीं था हमें सरफ minus में मतलब हमने जो इतनी tension लिया एक ही टेबल में हो जाता अब इसका self occupied में income minus देड़ लाक इसका self occupied में income minus दो लाक इसका self occupied में income minus 15,000 तो self occupied में हमें table बना के calculation नहीं करना था यानि एक table बनाते सब का let out निकल जाता situation 1 और 2 का हमें पता ही था क्या लेना है तो वहाँ थोड़ा असान बनेगा अभी आगी questions आएंगे जब आएगा question तो करके बताएंगे और ये rule अगर आपके पास दो ही घर होता तो दोनों का 00 मानो भहिया साफ खतम कहाने ज़्यादा tension मत लो जब दो से ज़्यादा घर है तब ये आपके पास समझ में बात आपको एक सवाल करते हैं इसके ऊपर, एक सवाल करते हैं दो थो